पहला सवाल तो कलीमुल हफ़िज़, यहाँ पर हम फतवे की बात कर रहे हैं जो आ, सरतन से जुदा करने की बात करते हैं उनके खिलाफ, लेकिन आ, मुस्लिम समाज तो जब करेगा तब करेगा। पॉलिटिकल पार्टियां जो सबसे ज्यादा इस तरह के मंचों का इस्तेमाल करती हैं, इस तरह के नारों पर अपनी कन्वीनियंस की राजनीति करते हैं, वो वो पार्टियां कब ताल ठोकेंगी?
देखिए, जब ये तमाम घटनाक्रम शुरू हुए, हमने तभी इन तमाम घटनाक्रम पर अपना रुख जाहिर किया था। हमने ये बताया था, जब nupursharma ने आपत्तिजनक टिप्पणी की थी, हमने तब भी कहा था कि सरकारी एजेंसियों को अपना काम करना चाहिए, सिलेक्टिव होकर काम नहीं करना चाहिए। और ये देश धर्म प्रधान देश है, इसमें तमाम तरह के धर्म हैं, उनकी आस्थाएं हैं। अगर उनका आस्थाओं का ख्याल नहीं रखा जाएगा तो अराजकता बढ़ेगी। लेकिन हमारी मांग पर इस सरकार के कान पे जू नहीं रहेंगी।
क्या कहने का मतलब है आपका अराजकता बढ़ेगी?
वो तो इस सरकार को जब अंतर, अंतर्राष्ट्रीय लेवल पे दबाव आया तब इस सरकार ने कदम उठाया।
नहीं नहीं सर, एक सेकेंड, धर्म प्रधान देश है। नहीं नहीं सुन लीजिए कलीमुल हफ़िज़ जी, धर्म प्रधान देश है, अराजकता बढ़ेगी, धर्म का ध्यान नहीं रखा जाएगा।
हाँ, अब मुझे, मुझे पूरी बात मैं कर देता दस सेकंड में, तब, तब आप मुझे टोकती तो अच्छा था।
आप क्या कह रहे हैं कि सरतन से जुदा ठीक है? नहीं, आप मुझसे क्या कह रहे हैं, क्या सरतन से जुदा ठीक है आपकी किताब में?
मैडम, मैं जो ब-, मतलब मैडम मैं पूरी बात ना करूं तो मुझसे शुरुआत क्यों कराई आपने? मुझे पूरी बात करने दीजिए ना।
नहीं नहीं सर, भाषण मत दीजिए ना मुझे, और इस तरह की टीका टिप्पणी मत कीजिए ना।
मैं ये बताना चाह रहा हूं आपको कि सरकार
आप इस तरह की टिप्पणियां मत कीजिए कि अराजकता बढ़ेगी।
किस तरह की नहीं करूं तो आपसे पूछ के करूंगा मैं टीका टिप्पणी, तो फिर मैं जी में नौकरी कर लेता हूं, फिर मैं AIMIM के दिल्ली का अध्यक्ष क्यों हूं?
आप अराजकता का जस्टिफिकेशन दे रहे हैं क्या सर? नहीं नहीं सर, इरिस्पॉन्सिबल बात नहीं करेंगे आप। आप गलत नहीं करेंगे, आप गलत बात बिल्कुल नहीं करेंगे, गैर जिम्मेदाराना बात बिल्कुल नहीं करेंगे आप।
मैं रेस्पॉन्सिबल बात कर रहा हूं, आप सुनना नहीं चाहती, आप रेस्पॉन्सिबल बात सुनना नहीं चाहती मैडम
आप गैर जिम्मेदाराना बात नहीं करेंगे, मुद्दे पर रहिए।
जी।
आप अराजकता का जस्टिफिकेशन मत दीजिए सर।
मैं बिल्कुल जिम्मेदाराना बात कर रहा हूं आपसे।
हाँ, वो तो मैंने भी देखा और सुना, और दर्शकों ने भी, करोड़ों दर्शकों ने भी देखा और सुना, लेकिन दर्शकों को यह स्पष्ट करते हुए पैनलिस्ट की राय को चैनल एंडोर्स नहीं करता है, हम बिल्कुल एंडोर्स नहीं करते।
मैं आप, आप कर रही हैं गैर जिम्मेदाराना बात
मुद्दे पर आइए आप, और ये बताइए मुझे, ये जो गर्दन काट सोच है, इस पर कब ठोकेंगे ताल आप?
नहीं, क्या इंडोर्स नहीं कर रही हैं आप? क्या नहीं, आप, मैं पूछ रहा हूं आपसे कि हमने पहले दिन से जब इस अराजकता के खिलाफ, इस सिलेक्टिव जो कार्रवाई के खिलाफ आवाज उठाई, आपने क्यों, आप वहां से बात शुरू करने देने क्यों नहीं चाहती हमें?
मैं निंदा करके काम चला लेंगे?
हमें आप बात पूरी करने दीजिए।
कहां से बात शुरू कर?
जब, जब, जब ये सरकारी एजेंसियां ठीक तरह से काम नहीं करेंगी, सिलेक्टिव काम करेंगी, अराजकता बढ़ेगी। और हम अराजकता का या किसी भी हिंसा का समर्थन नहीं करते। हम चाहते हैं कि सरकारी एजेंसियां हर अपराध के खिलाफ, चाहे वो कोई सामाजिक, चाहे कोई उसको पॉलिटिकल पार्टी कर रही हो, कोई सामाजिक संस्था कर रही हो, कोई धार्मिक संस्था कर रही हो, उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई करिए आप। हाँ, चाहे kanhaiya lal का मर्डर, kanhaiya lal का मर्डर हो, चाहे वो अमरावती का मर्डर हो या उससे पहले जो मॉब लिंचिंग हुई है या या शंभू रैगर ने मर्डर किया है, इस सबके खिलाफ सरकारों को सख्त कार्रवाई करनी चाहिए। जहां तक आप फतवे की भी बात कर रही हैं, तो मुसलमानों की तमाम एजेंसियों ने इस जघन्य अपराध का खुलकर खंडन किया है, इसकी निंदा की है और कड़ी कार्रवाई की मांग करी है। लेकिन आप लोगों को सब्र ही नहीं है। आप लोग समझते हैं कि मुसलमान और क्या कोई सर्टिफिकेट आपको टीवी पे आके देंगे? उन्होंने साफ तौर पे कह दिया कि हम इसका समर्थन नहीं करते, ना हमारी इसको कोई इस्लामी, कोई हमारी तालीम इसका समर्थन करती है, ना हमारी कोई संस्था समर्थन करती है।
कलीमुल हफ़िज़, आप कब से मुसलमानों के प्रवक्ता बन गए सर? कलीमुल हफ़िज़, मैंने राजनीतिक दल बोला, आपको मुसलमानों का प्रवक्ता नहीं बोला है।
जी
सुनिए ध्यान से, राजनीतिक दल है आप, और एक ऐसा राजनीतिक दल है जिसे उत्तर प्रदेश के मुसलमान ने सिरे से नकारा था, ठीक है?
जी जी हाँ,
तो खुद को इस देश के मुसलमानों की आवाज समझने की भूल आप ना करें, और ना ही मैंने आपको वो तमगा दिया है।
तो
आपसे सवाल पॉलिटिकल पार्टी को लेकर पूछा गया था। आप क्या, आप मुझे ये बता दें कौन सी एजेंसी की फेलियर है ये सर तन से जुदा वाली सोच? कौन सी एजेंसी की फेलियर है?
ये उस एजेंसी की फेलियर है। एनआईए के हिसाब से ये पाकिस्तान से आया है ये नारा। एनआईए के हिसाब से ये पूरी जो कॉन्स्पिरेसी चल रही है पाकिस्तान से चल रही है। तो पाकिस्तान से चलने वाली कॉन्स्पिरेसी को जो चेक करने वाली एजेंसीज है उसका सबका फेलियर है ये। उन सबकी जिम्मेदारी है कि आखिर वो पाकिस्तान से जो स्पॉन्सर हो रहा है टेरर, उसको टेरर क्यों होने दे रहे हैं। और रही बात, मैं आपको बता दूं कि मेरी पार्टी कहां की, किसकी, किसको रिप्रेजेंट करती है, किसको नहीं रिप्रेजेंट करती है, ये आप इससे अंदाजा लगा लीजिए। आपका कोई शो मुकम्मल नहीं होता बिना AIMIM के प्रवक्ता के।
क्या कह रहे हैं? एक सेकेंड, नहीं नहीं, क्या बोलना चाह रहे हैं सर?
आप क्यों बुलाती हैं AIMIM के प्रवक्ता को अगर वो, वो मुसलमानों को रिप्रेजेंट नहीं करते हैं तो? वो पार्टी अगर उनको रिप्रेजेंट नहीं करती है तो आप बुलाते क्यों हैं?
नहीं नहीं, मुसलमानों की आवाज आप नहीं है सर, ये ये गलतफहमी छोड़ दीजिए सर। मुझे पता है आपको चुभ गया, मैं तो नतीजा दिखाकर आपसे बात कर रही हूँ, मैं तो नतीजा दिखाकर आपसे बात कर रही हूँ।
अच्छा, फिर किसकी आवाज है? फिर हम किसकी आवाज है आप बता दीजिए हमें। आप, आप बता दीजिए हम किसकी आवाज है।
और आप ये बताइए, ये तो ऐसा देश है जहां, सुनिए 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 सर, पाकिस्तान की साजिश होगी, बरगलाया कहाँ के नौजवानों को जा रहा है, बरगलाया कहाँ के नौजवानों को जा रहा है?
आप फिर हम किसकी आवाज है आप बता दीजिए हमें। हाँ बताइए।
सर तन से जुदा की सोच किन नौजवानों में इसको इंडोक्ट्रिनेट किया जा रहा है? कहाँ, किन नौजवानों में?
ये एनआईए के हिसाब से तो मेरे भारत के नौजवानों को किया जा रहा है।
हाँ, तो कैसे हो पा रहा है, कैसे हो पा रहा है?
तो आप बताइए ना, तो ये, ये एजेंसी भारत में ही काम करती है।
इस देश में तो प्रदर्शन हो जाते सर, एक बात बताइए, इस देश में तो प्रदर्शन हो जाते हैं, फ्रांस में ये हो रहा है, स्कैंडिनेवियन कंट्रीज में ये हो गया, इसराइल ने ये कर दिया, फिलिस्तीन में ये हो रहा है, और आप मुझसे कह रहे हैं कि हम निंदा करके काम चला लेंगे, सर तन से जुदा वाली सोच पे बस निंदा से काम चला लेंगे।
अच्छा, आप, आप, आप जरा मुझे बताना, नेशनल टीवी पे जरा आंकड़े बताइए कि nupursharma की गिरफ्तारी के लिए जब हमने प्रदर्शन किए तो 2200 लोग जेलों में बंद हैं, 2200 लोग जेलों में बंद हैं।
आपसे जो सवाल पूछा मैंने उस सवाल का जवाब दीजिए सर, आपसे जो सवाल पूछा उस सवाल का जवाब दीजिए
आप क्या चाहती हैं और, और 2000 लोगों को आप बंद करवाना चाहती हैं? मैं खुद जेल में रहकर आया हूं 4 दिन, मैं सिर्फ मेमोरेंडम देने गया था। इतनी जालिम सरकार है इस वक्त। आप क्या चाहती हैं मुसलमानों को कि मुसलमान फिर जेल में चले जाएं?
सर। मेरे चाहने से लोग जेल में नहीं जाएंगे सर, सुनिए ध्यान से।
फिर आप टीवी पे अपना एजेंडा चलाएं और उनको दिखाएं कि देखो ये, ये सड़कों पर आ गए।
कलीमुल हफ़िज़, कलीमुल हफ़िज़, ये विक्टिम कार्ड तो छोड़ दीजिए, मेरे चाहने से लोग जेल में नहीं जाएँगे सर, और ना ही मैं चाहती हूं।
जी, ये विक्टिम नहीं है, ये बिल्कुल हकीकत है।
सुनिए मेरी बात ध्यान से, मैं स्ट्रॉन्ग डेमोक्रेसी में यकीन रखने वालों में से हूं, ना मैं उसमें किसी विक्टिम नैरेटिव की गुंजाइश देखती हूं।
नहीं, आप क्या हकीकत है? 2200 लोग जेल में बंद हैं।
मुझे लगता है मेरे राइट्स, मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटीज इस देश की होली बुक, ध्यान से सुनिएगा, जब मैं होली बुक कहती हूं तो उसका मतलब है कॉन्स्टिट्यूशन। मेरे राइट्स वहां से आते हैं, कोई व्यक्ति मुझे ये राइट्स नहीं देता, उस होली बुक से राइट्स आते हैं। और सिर्फ मेरे नहीं आते, कलीमुल हफीज के भी आते हैं, और इस डिबेट में जो दूसरे पैनलिस्ट बैठे हैं उनके भी आते हैं। लेकिन आपसे जो मैंने सवाल पूछा कि कोई प्रदर्शन तो बता दीजिए मुझे सर तन से जुदा के खिलाफ, उस पर आपने मुझे कोई जवाब नहीं दिया सर, उस पर कोई जवाब आपने नहीं दिया है। चलिए, आपने आरोप लगाया बड़ी जालिम सरकार है।
मतलब हम, हम अपनी।